नमस्ते छात्रों, good afternoon. YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मौर्य काल को जानने के लिए महत्वपूर्ण जो साहित्यिक स्रोत हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा छात्रों, इतिहास चीज ही ऐसी है जिसके बारे में हम किन्हीं स्रोतों से पता लगाते हैं, चाहे वो साहित्यिक स्रोत हो या फिर पुरातात्विक स्रोत हो। ठीक है, पुरातात्विक स्रोत में वो स्रोत आते हैं जिनको अपन देखकर ऐसे अंदाज लगा सकते हैं कि हाँ ये उस समय ऐसा कुछ हुआ होगा। ठीक है, और साहित्यिक स्रोत में हम पढ़कर चीज़ों का पता लगाते हैं। ठीक है ना, तो मौर्य काल को जानने के लिए जो साहित्यिक स्रोत हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इन्होंने अपनी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। तो देखिएगा मौर्य काल कौन सा काल था। ठीक है, तो हमने पहले वाले वीडियोज में जो 16 महाजनपद पदों के बारे में पढ़ा है, उनमें हमने पढ़ा था कि भाई जो मगध महाजनपद है वह सबसे ज़्यादा शक्तिशाली महाजनपद था और उसमें कई राजवंशों ने शासन भी किया था, जैसे हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंदवंश, ठीक है, और मौर्य वंश। तो उसके बाद जो अंत में जो मौर्य वंश है वह बहुत ही शक्तिशाली वंश था। इसमें कई शासक बहुत ही शक्तिशाली शासक हुए हैं, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य है, बिन्दुसार है, आपका अशोक महान है, ठीक है ना, जिनके बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखिएगा मौर्य साम्राज्य, इसका संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। इसने चाणक्य की सहायता से अंतिम नंदवंशीय शासक घनानंद को पराजित किया और 25 वर्ष की आयु में अर्थात 322 ईसा पूर्व में मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, तो इन सब के बारे में हम साहित्यिक स्रोतों से पता लगाते हैं। तो पढ़िए, पढ़ते हैं। मौर्य काल के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए साहित्यिक एवं पुरातात्विक स्रोत अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। यहाँ पर हम साहित्यिक स्रोतों की जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है ना, साहित्यिक स्रोतों की। तो देखिएगा बौद्ध साहित्य, महाबोधि वंश, दीघ निकाय, जातक कथा, दीपवंश, महावंश, जो नौवीं दसवीं शताब्दी में इन पर टीका लिखी गई। दिव्यावदान, ये मौर्योत्तरकालीन रचना है। इसमें चीन तिब्बत के पक्ष, ये है चीन तिब्बत के भिक्षुओं द्वारा लिखा लिखा गया ग्रंथ है। लामा तारानाथ का विवरण। इन ग्रंथों से चंद्रगुप्त मौर्य, बिन्दुसार, अशोक तथा इनके परवर्ती मौर्य शासकों के विषय में जानकारी मिलती है। ठीक है ना, तो ये तो आपका हुआ बौद्ध साहित्य, जिनसे मौर्य काल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। अगला है जैन साहित्य। इसमें भद्रबाहु चरित चंद्रगुप्त मौर्य के काल की जानकारी प्रदान करता है।
पुण्याश्रावक कथाकोश एवं राजावलिक कथा के अनुसार चंद्रगुप्त ने भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा लेकर संन्यास ग्रहण किया। इन ग्रंथों से यह भी पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने संथारा संलेखना, जो हमने जैन धर्म जब पढ़ा था तो संलेखना के बारे में पढ़ा था, देखिएगा आप, संलेखना पद्धति से श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक में है में शरीर का त्याग किया था। ठीक है। भगवती सूत्र, बिन्दुसार को जैन साहित्य में सिंहसेन कहा गया है। तो जो जैन साहित्य का भगवती सूत्र है उसमें बिन्दुसार को सिंहसेन कहा गया है। भद्रबाहु का कल्प सूत्र, हेमचंद्र का परिशिष्ट पर्वन, इनसे चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन की कुछ घटनाओं के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। यह आपका जैन साहित्य हुआ। तो बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य, अब देखिएगा ब्राह्मण साहित्य। तो पुराण और वायुपुराण की रचना गुप्त काल में हुई, लेकिन मौर्य काल की भी जानकारी मिलती है। पुराण और जो ये आपके वायुपुराण है, इनकी रचना तो गुप्त काल में हुई थी, लेकिन मौर्य काल की जानकारी भी इनमें प्राप्त होती है। वायुपुराण के अनुसार बिन्दुसार को भद्रसार और अमित्र खात कहा गया है। ठीक है, तो जो वायुपुराण है उसके अनुसार बिन्दुसार है उसको भद्रसार और अमित्र खाद कहा गया है। अगला आता है देसी साहित्य, जिसमें लौकिक साहित्य है, जैसे मुद्रा राक्षस। तो विशाखा दत्त कृत मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल अर्थात कुलीन कहा गया है। यह मौर्योत्तर कालीन ग्रंथ है। कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में कि यह ग्रंथ कौन से समय का है। ठीक है, सोमदेव का कथा सरित सागर, क्षेमेंद्र का वृहत कथा मंजरी, तमिल कवियों की रचना, परनर मामूलनर की रचनाएं, दक्षिण भारत में मौर्य साम्राज्य के विस्तार की जानकारी मिलती है इनसे। अर्थशास्त्र, इसके लेखक को चाणक्य, कौटिल्य और विष्णुगुप्त नामों से भी जाना गया है। इन सभी से क्या है, मौर्य काल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। अब आता है विदेशी साहित्य, तो इसमें है सबसे इम्पोर्टेंट ग्रंथ है वह है इंडिका, और ये मेगस्थनीज द्वारा लिखा गया ग्रंथ है। तो मेगस्थनीज 304 299 ईसा पूर्व में पाटली में रहा था। मूलतः यह ग्रंथ अनुपलब्ध अनुपलब्ध है, अतः समकालीन एवं परवर्ती यूनानी इतिहासकारों के विवरणों से इंडिका में लिखी गई बातों की जानकारी मिलती है। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य की राज्यसभा में भेजा गया। यह यूनानी राजदूत था। इसके पूर्व वह आर्कोसिया के क्षत्रप के दरबार में सेल्यूकस का राजदूत रह चुका था। संभवतः वह ईसा पूर्व 304 से 299 के बीच किसी समय पाटलिपुत्र की सभा में उपस्थित हुआ था।
मेगस्थनीज ने बहुत समय तक मौर्य दरबार में निवास किया। भारत में रहकर उसने जो कुछ भी देखा सुना उसे उसने इंडिका नामक अपनी पुस्तक में लिपिबद्ध किया। दुर्भाग्यवश यह ग्रंथ अपने मूल रूप में आज प्राप्त नहीं है, तथापि उसके अंश उदाहरण रूप में बाद के अनेक यूनानी रोमन लेखकों जैसे एरियन, स्ट्रेबो, प्लिनी की रचनाओं में मिलते हैं। तो देखिएगा इंडिका के बारे में और मेगस्थनीज के बारे में हमने अलग से भी वीडियो बनाए हैं, वहाँ पे आप इसको देखिएगा। अब देखिएगा, इतनी देर हम पढ़ रहे थे देसी साहित्य, अब देखिएगा यूनानी इतिहासकार। तो Strabo, Diodorus, Pliny, Arrian, प्लूटार्क, Justin, Fahien, Hiuen Tsang ये यूनानी इतिहासकार थे। स्ट्रेबो के अनुसार मेगस्थनीज का विवरण पूर्णतः असत्य एवं अकल्पनीय है। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं, कौन से राइटर ने ये बात कही है और है और कौन सा यूनानी था, ठीक है, कौन सा चीनी था, तो ऐसे ऐसे पूछ लेते हैं एग्जाम में, आप ध्यान से देखिएगा। प्लूटार्क, प्लूटार्क ने लाइफ्स नामक पुस्तक की रचना की। प्लूटार्क ने लाइफ्स के सत्तावनवें से सड़सठवें खंड में सिकंदर के भारत पर आक्रमण के अलावा चंद्रगुप्त मौर्य की कुछ घटनाओं का उल्लेख किया। चंद्रगुप्त घनानंद के विरुद्ध सहायता हेतु पंजाब में सिकंदर से मिला था। इसमें चंद्रगुप्त को सामान्य वर्ग का बताया गया है। जस्टिन, जस्टिन ने एपिटोम नामक पुस्तक की रचना की। इसमें सिकंदर के अभियान का उल्लेख किया गया है। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी कुछ हरकतों से सिकंदर को नाराज कर, नाराज कर दिया था। एरियन, इसने एन विशस नामक ग्रंथ की रचना की। एन विशस में सिकंदर की जीवनी लिखी। इसके साथ ही चंद्रगुप्त मौर्य की घटनाओं का वर्णन भी मिलता है। एरियन में, एरियन ने जो एन विशस की रचना की थी उस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य की घटनाओं का वर्णन मिलता है। प्लिनी ने नेचुरल हिस्ट्री की रचना की, टोलमी ने ज्योग्राफी की रचना की। तो देखिएगा हमने जो मौर्य काल के बारे में जो जानकारी प्रदान करने वाले साहित्यिक स्रोत हैं उनके बारे में पढ़ा। अब देखिएगा कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। देखिएगा सिकंदर चंद्रगुप्त मौर्य का समकालीन था। सिकंदर के समकालीन लेखक नियार्कस, आनेसिक्रिटस, आरिस्टोकुलस। सिकंदर के बाद के लेखकों में मुख्य लेखक मेगस्थनीज है। चंद्रगुप्त मौर्य को यूनानी इतिहासकारों ने सेंड्रोकोटस एवं एंड्रोकोटस कहा है तथा चंद्रगुप्त मौर्य के साथ इन शब्दों का पता सबसे पहले विलियम जोन्स ने लगाया था। डेरियस का आक्रमण प्रथम विदेशी आक्रमण है, ठीक है।
तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। आप इतिहास के बारे में और भी नई नई जानकारी प्राप्त कर सके। धन्यवाद।